दोस्तों, आज आपको बताएँगे कैसे ग्रो कर सकते हैं dahlia का बीज से प्लांट और सीडलिंग कैसे आप ग्रो कर सकते हैं और उससे ज़्यादा से ज़्यादा आप प्लांट कैसे ले सकते हैं और पूरा फुल इन्फॉर्मेशन बताएँगे। इसलिए एक वीडियो ये अंत तक देख लीजिए और इसमें क्या क्या चीज़ देना चाहिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फूल दे और ज़्यादा से ज़्यादा मतलब बड़ा फ्लावर आवे। और अगर ज़मीन पे लगा रहे हैं तो कैसे करना चाहिए, गमला में लगा रहे हैं कितना इंच का गमला में लगाना चाहिए, इसमें कितना वेराइटी होता है और कितना हाइब्रिडाइजर इसके हैं, सारा चीज़ के बारे में बताएँगे। अंत तक आप वीडियो देखते रहे। ये इसका बीज है और बीज देख सकते हैं कितना छोटा छोटा है, ब्लैक ब्लैक। और मुझे ये बीज बहुत अच्छा लगता है और ये बीज आपको ग्रो कर जाएगा। अच्छा बीज आपके पास है तो आराम से ये 25 से 30 दिन बाद ग्रो कर जाएगा। मैं दो रुपये के हिसाब से बीज लिया था और ये ऑनलाइन मैं मंगवाया था और मैं बीज ऐसे ही ज़मीन पे छींट दिया हूँ क्योंकि मेरे पास उतना गमला अब अवेलेबल नहीं है जो मैं पूरा का छींट सकता हूँ। और लगातार मैं बीज का वीडियो बना रहा हूँ। एक लाइन से मतलब एक लाइन से पचास फूल का वीडियो बनाया था और उसके बाद जाके ये सीड का dahlia सीड का भी बीज का बना रहे हैं और dahlia का अंकुरित होके बड़ा प्लांट भी हो गया है और ये पचपन दिन में फूल देना स्टार्ट कर देगा। और जैसे ही ये एक लाइन से आप लगाइएगा और ये पचपन दिन में जितना ज़्यादा इसे ग्रो, देखिए ये कितना छोटा छोटा ट्यूबलेट हो गया, मतलब प्लांट हो गया है। और इतना ही छोटा अगर ये थोड़ा और बड़ा हो जाएगा मतलब छः सात पत्ती का, तो इसे अलग अलग कर देंगे और छोड़ देंगे। और उसके बाद इसमें इसमें क्या क्या ज़रूरत होती है मैं बता रहा हूँ। खाद में आप दीजिए, सिर्फ ऑर्गेनिक खाद दीजिए, खूब रिच फर्टिलाइज़र दीजिए जितना आपके पास है ऑर्गेनिक का प्लांट का मतलब फर्टिलाइज़र। जैसे आपको ऑर्गेनिक मैन्योर हो गया, ह्यूमिक एसिड हो गया, जिब्रेलिक एसिड हो गया, नहीं है तो वर्मी कंपोस्ट इसे दीजिए या गोबर की खाद दीजिए। जितना दीजिएगा उतना ही ये बड़ा प्लांट बनाएगा और उतना ही ज़्यादा निखरेगा इसका फ्लावर। मुझे तो ये इधर आके पिछले साल पता चला जो जितना इसमें वर्मी कंपोस्ट दीजिएगा उतना ही। मैं एक प्लांट बचा के रखा था, इधर तक बचा के जून जुलाई तक रख लिया, लेकिन इधर आके मतलब कुछ कारणवश मैं उसे छोड़ दिया। उसके बाद कोई उसे तोड़ के फेंक दिया, नहीं तो वो प्लांट बहुत अच्छा था। और ये जो हाइब्रिड हाइब्रिड इसका सीड आता है वो आपको कहीं ऑनलाइन साइट पे मिल जाएगा, वही सीड लीजिए। और वो अगर आपके यहाँ dahlia का प्लांट नहीं मिला, ऐसा हो नहीं सकता है, सभी जगह अब dahlia का प्लांट अवेलेबल है, ऑनलाइन भी मार्केट में है। कलकत्ता का हाइब्रिडाइजर सब होते हैं, वो बहुत बड़े बड़े होते हैं, मतलब वो उन्नीस सौ सत्तर अस्सी से काम करते हैं इसी पे। और वो लोग अब प्लांट भी भेजने लगे हैं तीन चार रुपए के माइनर रुपया पे। इसका मुझे पता है जो अढ़ाई सौ से तीन सौ वेराइटी एक नर्सरी के पास कलकत्ता में रहता है। और वो सब छोटे छोटे आप जैसे कार्टून में पचास प्लांट, पच्चीस प्लांट करके वो लोग भेजते भी है और इसका कटिंग जैसे काट लिए और ये लगा दीजिएगा, आराम से ये ग्रो कर जाएगा। इस महीने तो आराम से ग्रो करेगा क्योंकि अब जो महीना चल रहा है ये एकदम पीक है dahlia का और इस पे dahlia का प्लांट, फूल सभी पे आया होगा और प्लांट भी इसका मिल जाएगा। और पोमीग्रेनेट वेराइटी हो, हाइब्रिड वेराइटी हो, हाइब्रिड वेराइटी में तो हमारे मतलब आप का दो तरहत्थी जितना बड़ा, जैसे आप दोनों तरहत्थी होता है उतना बड़ा बड़ा फूल इसमें आता है, क्योंकि इसमें जितना मतलब रिच फर्टिलाइज़र दीजिएगा। और गमला की बात करें तो 20 इंच वाला गमला में लगाइए, जो मतलब एक प्लांट लगा दीजिए और उसे आराम से मतलब जून जुलाई में आप लगाइए। अभी तो लगाइए तो अभी लगा के अगर आप बचा लिए, मतलब बीज लगाइए, अभी बचा लिए, पता चल जाएगा कौन कौन कलर है, तो उसे आराम से गमला में शेड नेट के अंदर रख दें और छोड़ दें और पानी देते रहे बराबर और उसे बढ़ाते रहे, ग्रो करते रहे। जैसे ही जून जुलाई आएगा उससे कटिंग लेना स्टार्ट कीजिए, कटिंग लेते रहिए, कटिंग लेते रहिए, उससे आप सौ प्लांट बना सकते हैं। नहीं तो अभी प्लांट ख़रीद लीजिए, आप जो जो कलर चाहते हैं पाँच सात कलर का प्लांट खरीद लीजिए, क्योंकि तीस चालीस रुपए में कोई भी नर्सरी में मतलब वेराइटी का मिल जाएगा और उसे गमला में लगा लीजिए अच्छी तरह से। पचहत्तर परसेंट मिट्टी और पच्चीस परसेंट उसमें वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद सारा चीज़ मिला के मिक्स फर्टिलाइज़र। देखिए कितना सुंदर मेरा कलर है। ये दोनों मतलब ऐसा ऐसा कलर मेरे पास था जो आप चौंक सकते हैं। मतलब मैं बहुत सारा कलर मतलब कर लिया था ये, लेकिन जगह नहीं होने के कारण, क्योंकि गर्मी में इतना ज़्यादा गर्मी पड़ जाता है तो इसे प्लांट को मैं नहीं बचा पाया। नहीं तो मेरे पास अभी पच्चीस तीस रंग का मतलब इसका रहता और हर एक कलर हर एक वैरायटी का रहता और हर एक डिज़ाइन का इसमें आता है। मतलब आजकल तो देखा गया है सिंगल पेटल में छोटा-छोटा आपको लगेगा जो ये एक नंबर का सूरजमुखी है, लेकिन सूरजमुखी नहीं रहेगा। और इसमें सबसे ख़ास बात आप ध्यान दीजिएगा, इसे एक डंठल के सहारे मतलब आप कोई एक मतलब ख़रीद लीजिए ये बांस का स्टिक, और जितना प्लांट लीजिए तभी ही बांस का स्टिक लगा लीजिए। अगर आप गमला में जैसे कोई कोई सिटी में बांस का स्टिक नहीं मिलता है तो आप प्लास्टिक वाला ख़रीद लीजिए, क्योंकि प्लास्टिक के ही रखिए और उसी से आप लगा के और गमला में लगा के छोड़ दीजिए और आराम से उसे उसके सहारे अपना टिका रहेगा। और इसका अंदर जड़ जब बन जाता है तो उसका आप मतलब ट्यूबर लेके भी लगा सकते हैं, ट्यूबर से भी इसका लगता है। कोई आदमी ट्यूबर से लगाते हैं, कोई कटिंग से लगाते हैं, कोई बीज से लगाते हैं। और इसका आप मतलब बंगाल में तो एक एक प्रकार का हाइब्रिडाइजर है, क्योंकि बंगाल में ही यह सब फूल का बहुत ज़्यादा मार्केट रहता है। और हमें तो यहाँ मुजफ्फरपुर मतलब बिहार में आपको अढ़ाई से तीन रुपये के हिसाब से प्लांट मिलेगा। और।
मैं तो ऐसे बीज से भी लगा रहा हूँ, इस साल प्लांट नहीं लाया था। इस साल ये पिछले साल का वीडियो है, और इस साल प्लांट इसलिए नहीं लाया था जो हम समझे अब लाएँगे अब लाएँगे, अब जाके आज ख़त्म हो गया है। उस दिन लाए थे वो सिर्फ और मतलब ओड़हुल का और ये क्या कहते हैं उसके रोज़ का दो ही वेराइटी लाए थे और हाइब्रिड वेराइटी रोज़ का और ओड़हुल का। इसका प्लांट ही नहीं मिला। प्लांट जो था वो तीस चालीस रुपये तो मैं उतना फिर कहा जो अगले साल अब देखा जाएगा, क्योंकि अब अंतिम समय जा रहा है और अगर अभी तभी लगा देते जून, जुलाई, अगस्त तक तो अभी बहुत बड़ा बड़ा प्लांट बन जाता और बहुत बड़ा बड़ा प्लांट बन जाता तो अभी बहुत अच्छा देखने में लगता। लेकिन अभी अगर लगाइएगा तो एक ही डंठल रहेगा और उतना ज़्यादा नहीं होता है, विकास करता है। और उस समय अगर जून, जुलाई, अगस्त में लगा दीजिएगा, अगस्त, सितंबर में आप सोचिए लगाने का। हम इसे पहले लगाते थे एकदम हर एक साल अगस्त, सितंबर में जब दुर्गा पूजा आता था तो हम लगा देते थे अपने मतलब गमला में। और मैं लगाता था पाँच सात गमला और एक साल पच्चीस वेराइटी जिस साल पूरा लिए थे तो उस साल तो मैं बीज वाला अलग ख़रीद के लाया था। और ये सारा मिला के एक सौ मेरे पास प्लांट था और पच्चीस रंग का था। और उसके बाद इस पर उतना सभी प्लांट लगाने का जगह उतना नहीं बचता था, इसीलिए इस साल छोड़ दिए हैं। धन्यवाद अगर इतना देर वीडियो देखें। और इसे धूप की आवश्यकता होती है, सितंबर में जब लगाइएगा तो वो तभी तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। उसे लगाइए और जहाँ भी लगाना चाहते हैं वहाँ लगा दीजिए और आराम से उसे ढक दीजिए उसी दिन सितंबर में। अभी तो लगाइएगा तो ढकने का कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि कहीं धूप नहीं है, अभी तो कोई दिक्कत रहता नहीं है। लेकिन सितंबर अक्टूबर में लगाने में ढकना ज़रूरी हो जाता है और इस समय तो कोई दिक्कत उतना रहता नहीं है। धन्य धन्यवाद अगर इतना देर वीडियो देखें तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।